देश जय श्री महाकाल, जय माँ कामाख्या। हम गुरु कराल रूद्रतारा कोलाचारी महाराज आप सभी का पुनः स्वागत करते हैं हमारे इस YouTube channel Mahatantra Gyan 2020 के अंदर। भगवती काम रूपिणी कामेश्वरी आप सभी का कल्याण करे, आप सभी के जीवन में रंगत उमंगत लाए, आप सभी को जो हष्ट पुष्ट रखे, निरोग काया प्रदान करे और माता रानी की कृपा से आप सभी जो है तंदुरुस्त होंगे, निरोग काया होगी आपकी, ऐसा ही हमारा शुभ आशीष है। भगवती का महापर्व आरंभ होने जा रहा है, जिसको आम्बुबची महापर्व बोला जाता है। इसी के संदर्भ में लोगों ने हमसे पूछा था कि गुरु जी कृपया करके आप जो है माँ कामाख्या की जो है साधनाओं के ऊपर अपना जो है विचार प्रस्तुत करिएगा। तो उसी ही संदर्भ में आज जो है हम जो है आप सभी को बताते हैं कि किस प्रकार से आप घर पे रह करके माँ भगवती कामरूपिणी कामेश्वरी की साधना कर सकते हैं और भगवती की कृपा से आपके जीवन में किस प्रकार से रंगत आएगी, उमंगत आएगी और किस प्रकार से आप इन गुप्त नवरात्रि में अपनी साधनाओं को, अपने पूजा स्तर को, अपने लेवल को किस प्रकार से आगे कर सकते हैं। तो वीडियो को अधिक से अधिक लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और चैनल को अधिक से अधिक दबा दें। आप लोगों का खुद का चैनल है, याद रखिए, किसी और का नहीं है, क्योंकि आप लोगों के कारण ही जो है आज हमें यूट्यूब पे आना पड़ रहा है, क्योंकि लोगों को तंत्र के नाम पे बेवकूफ़ बनाया जा रहा था, उसका खंडन आज हम कर रहे हैं। तो ये सब भगवती की लीला है जो करवा रही है माता रानी। दूसरी चीज, लाइव आ रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि आकर के आप कुछ भी बोल देंगे, आपके बाप का राज नहीं चल रहा है, ठीक है। ये वीडियोस के, के जो कमेंट के अंदर जो आ रहा है ना, ये love you love you love you love you, kindly stop it now. इसको मत करिए, सीधी सी बात है। हम पहले ही बोलते हैं इस चीज को मत करिए, अन्यथा हमको फिर जो है बदतमीजी की भाषा पे आना पड़ेगा। सुंदर सभी हैं इस संसार में, आप मात्र इस दैहिक सुंदरता के पीछे मत पड़िए, ठीक, क्योंकि संसार के अंदर हर वस्तु सुंदर है हमारे अनुसार, तो ठीक। ये है कि भगवती किसी को अधिक दे देती है, किसी को कम दे देती है। यदि आपको इस प्रकार से अपना नूर बढ़ाना तो जाकर के भगवती की साधना करिए, तब पता चलेगा। जब गांड फटती है ना किसी की, तब पता चलता है कि किस प्रकार से साधना और सिद्धियां मिलती हैं। और जब सिद्धियों का प्रभाव दिखता है ना, तो बताने की आवश्यकता नहीं है, चेहरे का नूर ही बता देता है कि इंसान क्या है क्या नहीं है। बिल्कुल तमाशा बना रखा है आप लोगों ने तो, घटिया कहीं के। भक्ति जो होती है ये आडंबर से नहीं चलती है, याद रखिए। भक्ति को प्राप्त करने के लिए भक्ति के मार्ग पे बढ़ना पड़ता है, भक्ति को प्राप्त करना पड़ता है, ठीक। बताते हैं कि इस प्रकार से आप जो है साधना कर सकते हैं। हम बताते हैं आपको फुलम दे माई की साधना, ठीक। माँ फुलमदे का नाम आपने सुना भी होगा। भगवती फुलमदेह जो है मूल रूप में जो है वासंती माता को ही बोला जाता है, वासंती माता का ही स्वरूप है। वासंती देवी जो होती है वो मूल रूप में माँ शीतला की सात बहनों में से एक है। और माँ शीतला जो है के साथ जो है माँ फुलमदेह माँ कामाख्या के शक्तिपीठ पे जो है विद्यमान है। कामाख्या शक्तिपीठ में आपने देखा होगा कि माँ कामाख्या शक्तिपीठ के बैक साइड एक जो है ऐसे वज्र योगिनी के जैसे इस टाइप में जो है एक मूर्ति लगी है, जो कि मूल रूप में माँ फुलमदेही को समर्पित है, जहां पे जिसको माँ कामाख्या के स्थान पे श्रुणु देवी या श्रुणु यल्लम्मा के नाम से भी जाना जाता है।
ये माता हमारे कामाख्या में बहुत वर्षों से पूजी जा रही है और जो है अर्थात यहीं की जो है असल तंत्र देवियों के बीच में विद्यमान है। कुछ लोग हरियाणा की तरफ इनको फुलम देही बोलते हैं, कर्नाटका की तरफ इस देवी का नाम जो है रेणुका यल्लम्मा के नाम से भी कुछ लोग इनको जानते हैं और साथ में कुछ जगहों पे इसको वज्र योगिनी के नाम से भी जानते हैं। जो है यदि आप तिब्बत की ओर अगर आप चले जाएं और आप यदि उसे अधिक बढ़ते हैं बुद्धिस्ट तंत्र के अंदर इसको पूशी लांबा नाम करके भी जो है इसकी पूजा की जाती है, तारा का ही स्वरूप है। और कुछ क्षेत्रों में जो है भगवती की कृपा से इस देवी का जो है मूल स्थान विद्यमान किया जाता है। मूल रूप में शमशान वासिनी देवी होती है, शमशान के अंदर इसकी पूजा की जाती है। ठीक, जो इस फुलमदेही माँ की साधना करता है ना, उसका स्वरूप, उसकी वाणी, उसका हाल चाल, उसके चाल ढाल, उसके कर्म, उसका मनन और उसके परिवार इतना सुंदर हो जाता है, इतनी भगवती की कृपा बरसती है ना, जैसे बागों के अंदर जो है जिसमें पुष्प खिलते हैं, है ना, तो पुष्प खिलने के समय ये बताया नहीं जाता कि पुष्पों की सुगंध आ रही है, या फिर इत्र लगा के बताया नहीं जाता कि हमने जो है इत्र लगाया है। उसी प्रकार से जिस समय साधना होती है, साधना क्षेत्र में साधना करके ये बताया नहीं जाता कि हमने किया, क्योंकि आपकी तेज, आपकी पर्सनैलिटी, आपकी सुंदरता और आपकी वाणी और जो है आपका जो है ज्ञान ये बता देता है सामने वाले को कि आपने इस क्षेत्र में क्या किया, क्या नहीं किया। ठीक, तंत्र कभी भी पहले कभी किसी का गुलाम नहीं था, अब किसी का गुलाम नहीं है, लेकिन लोगों ने इसको जो है बदनाम किया हुआ है शुरू दिन से ही। लोग समझते हैं कि तंत्र हमारे अनुसार चलेगा, लेकिन ऐसा तो नहीं है, तंत्र के अंदर तो कोई भी जा सकता है। तंत्र की सभ्यता के द्वार उन सभी के लिए खुले हैं। माँ फुलमदेही की साधना आपको बताते हैं किस प्रकार से आप कर सकते हैं। आपने अब जैसे कामाख्या का जो है चल रहा है ना, अब अम्बुबाची पर्व का जो है मास चल रहा है, तो इसी मास में आपने क्या करना है, मूल रूप में महाकामेश्वरी के जो है फुलमदेही स्वरूप का ध्यान करना है, माँ भगवती का जो है आवाहन अपने स्थान पे करवाना है और उस आवाहन के स्थान पे आपने क्या करना है, नाना सुगंधाणी पुष्पाणी जो होते हैं जैसे चंपा, मालती, मोगरादि, वसंतादि और जो है इनका प्रयोग करना है। प्लस साथ में आपने जो है जो पुष्प रहते हैं जवा कुसुम के, जवा कुसुम के पुष्प और साथ में योनि पुष्प जिसको अपराजिता बोला जाता है, अपराजिता को साथ में आपने रखना है। आपने माटी के ऊपर ना, मतलब आपने जो है चिकनी माटी ले आनी है, या तो गंगा के किनारे के आप ला सकते हैं या फिर आप ला सकते हैं मूल रूप में जो है किसी भी जो है शुद्ध नदी की जो आपके आसपास हो या जलाशय की ला सकते हैं। और उसको आपने क्या करना है, उसकी जो है जमीन पे ना एक लाल कपड़ा बिछाना है, उस लाल कपड़े के ऊपर उसको योनिका का स्वरूप देना है, ऐसे ये दिख रहा है ना योनिका, तो ऐसे योनिका का उसको स्वरूप देना है। योनि का स्वरूप देने के पश्चात उसके चारों तरफ जो है आपने सोलह प्रकार की चीजें चढ़ानी है माता को। भोग चढ़ाना है, प्रसाद चढ़ाना है, जो है भगवती का अभिषेकम करना है, आपने अलग अलग वस्तुओं से अभिषेकम करना है माता रानी का। अभिषेकम के पश्चात जो है उसका उसके ऊपर सिंदूर चढ़ाना है, आलता चढ़ाना है आपने, और सिंदूर और आलता के पश्चात आपने भगवती के जो ऊपर जो है चुनरी डाल करके उसको ढक देना है।
इन नवरात्रि के नौ दिनों तक उसके सामने बैठ करके आपने मंत्र जाप करना है, भगवती फुलमदेई का, जो हम यहाँ पे नहीं बताएँगे सभी को, और मतलब सीधे में नहीं बताएँगे, मतलब जो क्या बोलते हैं उसको, मतलब यहाँ पे बताने की चीजें नहीं है ये सब चीजें, मतलब गुप्त रहता है जितना भी रहता है, अधिक से अधिक इसको करना है। जितना अधिक आप करेंगे माता रानी की कृपा से उतना अधिक जो है इसका प्रभाव दिखेगा, उतना अधिक आपको जो है फल प्राप्त होगा। तो देवी माँ की कृपा से जो है आपको जो है सिद्धि प्राप्त होगी ही होगी है, जो है मतलब ये गारंटीड ही है इस क्षेत्र में तो, क्योंकि माता रानी की कृपा से कोई चीज गलत तो होती नहीं अगर आप सही तरीके से करें इसको। लोग क्या है कि आडंबर में ज्यादा फंस जाते हैं, मतलब लोगों को मतलब मेथड नहीं समझना है साधना को करने का, दूसरा उनको क्रियाएं नहीं समझने किस क्रिया से होगा किस विधि से होगा ये नहीं समझना है लोगों को। लोगों को सिर्फ यही समझना है कि सामने वाला किस विधि से हमें समझा रहा है। तो सामने वाला पहले ही नंगा है, वो आपको क्या नंग देगा ये बताओ जरा। हम हम कामाख्या शक्तिपीठ से जो है जुड़े हैं, हमारा तो नाम ही बहुत है इस क्षेत्र में कि क्या करना है क्या नहीं है, समझे। तो हमें किसी अपने नाम के साथ किसी के टैग की आवश्यकता नहीं है, समझे। अघोरा मार्ग से हम भी दीक्षित हैं, बहुत समय पहले कर चुके हैं, लेकिन हम कभी अपने नाम के साथ अघोरा शब्द का नहीं, प्रयोग नहीं करते हैं। हम कौला आचार संप्रदाय का प्रयोग करते हैं अपने नाम के साथ, कौला मार्गी हैं हम, और कौल संप्रदाय को ही हम आगे बढ़ा रहे हैं, ठीक। तो हमें जो है कौल संप्रदाय से ही जोड़ करके देखें, क्योंकि आप लोगों को कौल के बारे में नहीं पता कि असल क्या होता है। तंत्र के बारे में अगर नहीं पता ना तो आपको कौल के बारे में कहां से पता लग जाएगा क्या होता है कौल, क्या होता है वाम मार्ग और क्या होती है वामा, समझे। अधिक से अधिक तंत्र क्षेत्र में प्राप्ति करना है ना तो अधिक से अधिक इस क्षेत्र में जानना पड़ता है क्या है क्या नहीं है। माँ कामरूपिणी कामेश्वरी ऐसी किसी को नहीं मिलती, लोगों को कड़ी मेहनत करनी पड़ती है, जीवन निकल जाता है, समझे। आप लोग बोल देते हैं कमेंटों के अंदर कि गुरुजी हमें छोटी छोटी जो है साधना है, भूत की साधना है, पिशाच की साधना है, डाकनी की साधना, छोटी साधना है गुरुजी ये तो। जिसने किया ना उनको पूछिए, जिनकी गांड फटी है इस एरिया में करते हुए, जिस समय बैठते हैं ना तपस्या पे, जब सामने आती है उस समय पता लगता है कि कलेजा मुंह से निकल रहा है कि कहां से निकल रहा है, समझे। जिन्होंने किया, मतलब आप लोग ऐसे आकर के बोलते हैं कि मतलब गुरुजी छोटी छोटी साधना है, मतलब जिसने कुछ देखा नहीं है इस क्षेत्र में, कभी करा नहीं है, सिर्फ सुनी सुनाई बातों पे आप लोग बोल देते हैं गुरुजी छोटी छोटी साधना है। मतलब जिसने किया वो बेवकूफ था। हमें तो ऐसे लगता है कि जैसे तुम ही लोग धर्मात्मा हो, हमने तो जैसे जीवन में ऐसे कुछ किया ही नहीं है, हमने तो इस क्षेत्र में, हम तो चूतिया थे, हम तो सही में, हम तो, हमें तो ये लगता है कई बार इस क्षेत्र में कि जैसे तुम लोग बात करते हैं गुरु जी तो बहुत छोटी छोटी साधना, अच्छा हमने कहा तूने कब से कर लिया साधना को, तूने कब से एक्सपीरियंस कर लिया भड़वे इस चीज का, बोला तूने कब से देख लिया इस चीज के बारे में भी क्या होता है क्या नहीं होता है। पिशाच नहीं छोटी साधना, तेरी अम्मा लग रही है ना वो, और जो पिशाच है वो तेरी अम्मा का खसम लग रहा है वो, है ना, जो सा आकर के तेरी हर बात को मानेगा, तेरी बदतमीजी को सहन करेगा वो। अरे चूतिए, चूतिया बन के रह, ज्यादा मुंह मुंह मत चला अपना, समझा। भक्ति क्षेत्र ना गुरु के सानिध्य के बिना पूर्ण हो ही नहीं सकता ये क्षेत्र, तो सीधी से स्पष्ट बातों में आकर के बोलते हैं गुरु जी हम ये साधना बिना गुरु के कर सकते हैं, बिना दाई के तू पैदा हो गया था क्या, ये बता जरा मेरे को, हुआ था क्या, या अपने आप ही निकल के आ गया होगा, बोलता मुझे तो आवश्यकता ही नहीं है, मैं तो अपने आप ही अकेला चना है ना, वो भाड़ नहीं फोड़ सकता ना।
वैसे ही ना तंत्र के अंदर कोई कुछ अकेला नहीं कर सकता। फुलमदेही माई की साधना हमने बताई है, इस चीज के कारण बता रहे हैं, हम मंत्र जाप भी यहाँ पे नहीं बताएंगे चूतियों के कारण, क्योंकि यहाँ पे जो है चूती आपा करेंगे और हमें पसंद नहीं है, सीधी सी बात है, क्योंकि यही हमारी असल वाणी है, समझे, जो हम बता रहे हैं तुम लोगों को इस समय, जो तुम लोगों के सामने बोल रहे हैं। जितना अगर हम सही बोलने की प्रयत्न करते हैं उतने बदतमीजी पे जो है हमें बोलने पे मजबूर करते हैं। कमेंटों के अंदर जिसने भी अब अगर I love you या गंदगी बोली ना, हमें पसंद नहीं है कि कोई हमें ओपिनियन दे हमारी जो है त्वचा को देख करके। ये क्या है, ये पंच तत्वों का बना शरीर है, ये जाकर के फूक जाएगा शमशान के अंदर। भक्ति है ना यहां से है, इस जीवन को तारेगी अगले जीवन को भी तारेगी, समझे। तो ज्यादा शक्ल के ऊपर मत जाओ, गंदे लोग कहीं के। जय मां कामाख्या।